तो आजकी हमारी лास में हम आपके साथ कैस्टम फॉर्मेटिंग की अगली स्थेज़ कल्की कलास में आपको फॉर्मेटिंग में आपको tribes के बारे बताया था च्हुती मुझी FORMATING कैसे की जाती है आज यह आ थी दिसक्त करते हैे तुरु करते हैं कि मैं भी कंप्यूटर स्क्रीन आपको दे रहा हूं कि और हम एक्सल फाइल ओप्रिंग कर रहे हैं कि जैसे मैं चेक नंबर लिखना चाहता हूं तो इंडिया में चेक नंबर में क्या होता है कि सिर्जित का होता है तो बहुत चाहिए जर्णवन में होता है 00 00632 नहीं करता है तो जन्हें लोग क्या सकते हैं सिंगल कोड लगाते हैं 0000 तो सिंगल कोड लग जाने से सिस्टम उसमर्दता है इस दिश्टा नॉट नमब इस टेक्ट और आपको यह यहां शो कर देता है तो आपको यहां पे सिंगल कोट लगाने की जरूरत नहीं है लेकिन कोश्चन यहां पे उठके आता है कि किसी ने आपको नंबर पहले से टाइब करके दे दिया अब इसमें जीरो अनहीं लगा हुआ है मुझे से जीरो लगाना है तो क्या करें तो इसको सेलेक्ट करते हैं, फॉर्मेट चल पे जाते हैं, कट्टम पे आते हैं और यहां जहां जैनल लिखा होता है वहां पे वान, तू, त्री, पोर, फाइव, सिक्स, सिक्स टाइम जीरो डाल लिखे है आज एंटर आज आज़गा ज़गा लेकिन इसे ध्यान रखेगा जैसे यहां पे 001523 है, अगर मान लेजिए, मैंने यहां पे दिया सिंगल कोड में 001523 और मैंने यहां से इसको कर दिया इग्नोर एरर, तो दोनों में, देखने में दोनों एक जैसा है लेकिन दोनों आपस में ब्रावर्ट नहीं है, देखे क्यों? क्योंकि एस सिर्फ 1523 है, बट वीजिवल है 001523 बट एक्ष्वन में जो है, एह है आपका 001523 क्योंकि फॉर्मेटिंग तभी ओरिजिनल वैलू को चेंज नहीं करता है वो जस्ट वीजिवल को चेंज करता है, तो इसमें यहाँ पर वीजिवल को चेंज करते है अब यहाँ पर मैं अगर सेम चाहिए, तो हम क्या करेंगे? कि टेक्स्ट फॉर्मूला लगाएंगे और जो चीज आप कस्टम फॉर्मेटिक से वीजिवल लाते हो, उसी को आप प्रहिश से का टेक्स्ट फॉर्मूले से उसी कोड को यूज करके आप ओरिजिनल ला सकते हो देख, दुनों आपसे ब्रावर समझ गया है? कुदावर थिए ? रहएवाईटर थिए रहताएटर थिए कुदावर थिए ? अबर थिए ? कुदावर थैटर थिए अब इसमें जिसे कि मान दीजिए मैं इस पर इस पर देट करें तो मुझे इसमें मॉइल नंबर दिखना है तो मॉइल नंबर में प्लाउस नाइन वन अचैप्ट नहीं करता नहीं करता है तो कि प्लाउस लगाने से सिस्टम चोच मचता है कि यहां पर फामूला होने वाला है तो इस फामूला हम एक को लिया प्लाउस से करते हैं दूसरी प्रॉलम है एलेवन डिजिट जो है उसका तो यहां हम क्या करेंगे मॉइल नंबर मैं ऐसे लिक देते हूं तो यहां पर हम राइट क्लिक करके फॉर्मट तेल पर जाते हैं पर राइट क्लिक फॉर्मट तेल प्लाउस नाइनवन डे दिया और यहां पर जिरो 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 टेन डाल दा जियेंगे लिगर की नहीं कि रही हूं manufacturing एक ज़्याधा होगा लग रहा है अत्या है कैसे में नंबर ही कंश प्वेह ढि लेकि यहां पे अब इसमें प्रॉलम क्या होती है इस प्रॉलम क्या होती है मैं भी जोड़े बताता हूं पहले उसे आगे एक ची और करते हैं जैसे मुझे यहां पे मीटिंग आइडी जाना है तो हर तीन विजिट के बाद हम चाहते हैं अब लग जाए तो राइट प्लीक हम फॉर्मेट टेल पे आते हैं कस्तम पे आते हैं और यहां है कर दिजिए या जिरो कर देए नहीं जाए अब यहां है ऑल्या है मतल् कर दो यहां है लगया ऐसे मान दिजिए मुझे एक काउंट नंबर यहां डालने हैं तो क्या होता है कि कोई भी नंबर अगर आप 9 10 11 तक डालते हैं तो दिखता है जैसे आपने नंबर बढ़ाया तो प्लस वर्ने साइंटिक फॉर्मेट माजाता है तो राइट क्लिक या फॉर्मेट तेल पे गया मैं कस्टम पे आता हूं यहां पे सिर्फ आप एक हैश कर दीजिए और ओकी कि तो आपकर नंबर दिख जाएगा यह जीरो कर दीजिए उससे लेकिन जहां लिखेगा यह आप जो है सिर्फ 15 डिजिट तक ही लिख सकते हैं उससे उपर लिखने पर आटोमेटिक ओर नंबर क्या हो जाएगा क्योंकि सिस्टम के अंदर में आपकि नंबर को नंबर में सिर्फ 15 डिजित तक ही लिख सकती क्योंकि आपके सिस्टम की जो energy होती है कैलिकुलेशन की ओ इतने ही होती है इससे ज़्यादा की कैलिकुलेशन कैपिसिटी नहीं होती है अलिका को जरूरत है तो आप सिंगल कोड लगाए और टेक्स फॉमेट में बत्तिस जार तासु सहरशन प्लाक आराफानी से डाल सकते हैं कोई पॉलम नहीं अब मैं वापस आता हूं यहांपे कि किसी भी यहां पर मैं मालेशन के नंबर लिखा तो मैं यहां पर डबल जीरो कर देता हैं तो जीरो जीरो लगा देता है तो इसको कैसे रोका जाए कि जितना डिजिट में लिखूं उतना ही दिखेगो कि नंबर दिखकर नुश कर रहा है समझ में नहां रहा है कि कौन सा नंबर सही है गलत है तो इस जीरो के जगापे आप हैस देजिए एक दो थीन चार पांच जेज साथ आज नौ दस है ठीक है तो तो यह तो इस जीरो का फंड़ा क्या होता है समझें अब मैं यहां पे नंबर डालता हूं मुझे इस नंबर ऐसे नहीं शो करना है हमें यहां पे इमाउंट शरी एमाउंट और फिप्टीन हंड़िड या एम आर्पी फिप्टीन हंड़िड शो करना है तो अगर मैंने ऐसे लिख दिया तो क्या होगा कि इस पे किसी भी तरह का मैसेमेरिकल काल्कुलेशन नहीं होगा रीजन क्या है रीजन यह है कि इसके अंदर जो एमाउंट की फिप्टीन हंड़िड जो है इस टेक्स हो गया क्योंकि कि तो क्या करें इसके लिए तो मैं यहां फिप्टीन हंडे डालूँगा मुझे किसी भी नंबर आप विजिबिलिटी में कस्टम परमेटिंग के मदल से किसी भी नंबर को कम या ज़्यादा तो उसके आगे पीछे किसी तरह का प्रिशिक्स अप लगा सकते हैं तो मैं कस्टम कि मैं अग्ण में इसके आगे और पीछे अगण मैंने जीरो या है नहीं दिया उस्ति मार्पी शोगी आपका नंबर सो नहीं होगा कि तो नंबर को शो करना है तो क्या करना है इसके आगे और पीछे आपको जीरो या हैस देना है अगर आप में दो बार जीरो यहां डाल दिया तो क्या होगा आपको दिखेगा कोई फक्त नी पड़ेगा यह दो बार हैस डाल दिया कोई फक्त नी पड़ेगा फक्त पड़ेगा जब आप यहां पे फाइब डाले तो जीरो फाइब हो गया मतलब अगर देते हैं तो दिजित को मेंटेन करता है अगर हम लोग उस कॉलम पर सपोस्ट एमांट लिख रहे हैं और उसमें मुझे चाहिए रुपीस आरेस तो उस जगह पर एमर्पी के जगह पर हम लोग आरेस डॉट ऐसे भी दे सकते हैं इसके बीच में आप कुछ भी डाल सकते हैं कि अगर वार मुझे ऐख हैं अगर्व कि यद्यूंट हैस क्यों डालते हैं चलिए इसके एक दो एक्जामपल और देते हैं जैसे मैंने यहां पर 15 रुपे क्यूसर पैसे डाल दिये अब मैंने यहां क्या किया कस्टम के गया इंवर्टेड कॉमा यहां पर एक जीरो और हैस दिया जीरो और हैस और फिर यहां पर लिखा मैं रुपीज फिर डॉप जिरो जिरो और फिर यहां पर डाल दिया पैसे ठीक है और हमने इसको ओके कर दिया है आई यहां पर यहां पर सोचते होंगे कि मैंने इसके आगे जीरो क्यों दिया और हैस क्यों दिया अगर मैं सिस हैट देता तो भी कोई फ़र्क भी फ़र्क फ़र्क पता कब चलता जब आप सिफ डेशमर में डालते हैं तो यह रुपीज 65 पैसे लगता फुरा से और लग रहा है तो ठीक है हम यहां पर दो बार जीरो डाल देते हैं दो बार जीरो डालने पर जीरो जाएग इसलिए हमने यहां पर एक हैश और एक जीरो डाला लेकिं डेशमर में डॉट जीरो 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 जालेंगे अगर आप यहां पर हैश डाल दिया आपने तो साथ उपेर को साथ पैसे होगा प्शे पैसे लिखेगा हो जीरो नहीं दिखाएगा यहां दूसरा मेरे पास क्रेट कार्ड नंबर है राइट तो मुझे कार्ड नंबर कुछ इस तरह से चाहिए इस तरह से होना चाहिए है जनले स्टेट्मेंट होता है ना सर हां होता है तो मैं चाहता हूं कि मैं आप डिजिट कंटिन्यू लिखूं बीच में यह जो एक्स है वो अट्मेटिक लग जाए तो कश्चम में आऊंगा और यहां पर जीरो या है फोर टाइम डालूँगा उसके बाद इनवर्टेट कंवां में आठ एक्स जो है कि दाल दूँगा फिर वापत चार जीरो यह है जो भी जालना है आप डाल दिए और फिर इसको ओके की हुए अब आप देखिए अपका दिए गया ते उसी तरह पॉमेट में नहीं इन चीजिए हम यूज करते हैं है क्लियर सर अंकिर जी कोई डाउट इसमें नहीं नहीं सर क्लियर इसमें और सी बढ़ते आगे जैसे मालेजिए कि मैं यहां पर 25 विपीज लिख रहा हूं मुझे इसको 1000 सेपरेटर आप यहां से भी लगा सकते हैं लेकि मैं चाता हूं कस्तम से लगाना तो कस्तम में यहां आउंगा और यहां पर एक दो त्री तीन बार हमने लगा दिया देन ओके तो गया दर कुंटीफाइट आउजन लेकिन अगर आप में सिर्फ हैश लगा दिया और कॉमा दे दिया तो क्या होगा इमांट इन थाउजन मैं यहां पर फिप्टी थाउजन लिखूंगा फिप्टी आए ठीक है मैं यहां पर वन लाख फिप्टी थाउजन दे दूँगा तो वन विफ्टी आए इसके आगया आप कोई और इनिशियल जैसे बहुत साथ लोग जर्वर पर देख्टे वोट के लगा होता है और मिलियन्स में है तो आप क्या करेंगे टैक्ट यहां पर जीरो पॉइंट जीरो और डवल कॉमा कर देखेंगे तुन्टी फाइज मिलियन्स में लिए नियुए यह जो चीज है हमें जब वह ग्राफ बनाते हैं यहां हां खासकर ग्राफ में सभी उच करते हैं हां उस टाइम पर यह जह सब्सक्राइब सब्सक्राइब ट्वेंटि थाउजंग और किसी में है टोनटी थाउजंग किसी में है जो आप एक कोमेट लगा तो यहां पर मेंट होगा जो भाशन के अन्य फैफ थाउजंग तो उसको डिफेंट में अगर हम उसको आपने यापने लिखा है 150k तो ऐसे कुछ उसमें बड़ना सकते हैं सब्सक्राइब करना पड़ेगा कोई भी परवंट अप्लाइब किजिए जो की जोगात अपने अपने आपको जब लेगा अब जिसे कि अब बात करते हैं अब यहां पर देखेगा मैंने एक बात दी लिखा तो यह वन तू त्री पूर आ गया दो बार लिखूंगा तो जी रवन तू आजाएगा और त्री तीन बार लिखूंगा तो यह वी का शॉर्ट नम्जिस संदे का एसी वेन बिनस्टे का डबली ए दी आगया और चार बार चार से जादा बार मैंने लिखती है तो दूर दिन पूर टाइम लिखा तो यह कम्प्लीट बिनस्टे आ ग तो इसको आप जिस मर्जी फॉर्मेट में जिधर मर्जी फॉर्मेट में इसको कर दखते आपका डेट उसी तरह से बनेगा कुझ है कि उसी तरीउक यह से टाइम ढी है एस अम्स जैता मर्जी चाहिए उस मर्जी मिए का वां कि वर्क और हैं तिका मैं जाई यह तो लासं में यहां पर नुज जोगाविए यहां निला प्रॉपर नुर्ववर्ण करता हो इसि कि लैसोने ठाएदा बीव कि अगला कोश्चन यहां पर आता है अब यह मालिज्जे की मुझे टाइम को करना इसको मिनट में करना कि कितने मिनट हुए तो इसको जो है आप मैंने किसी का 20 गंटा 35 मिनट केलिकुलेट किया हुआ है मुझे इसको मिनट में करना तो आपको कुछ नहीं करना है कि एक कि में अ को रखी डिज़ी के लिए कैलिकलेशन के शाहिए तो क्या करेंगे टेक्स फॉर्मुला करना कर सकते हैं का हमारा पहला पार था अब आपको हम एक लिंक मेल कर रहे हैं राइट लिंक के अंदर में आपको जो होगा बढ़े हैं इसको आपको पढ़ना है इसको अब इसको पुरा इसे प्लिक कि दिए राजैब अब यह आठिकल मेरा नहीं है मैं ब्राइब करना के अश्याद आठिकल जो है एक आर्टिकल हमारा माइक्रोशॉफ का है ओके ठीकल है हमने इसको कॉपी किया और इस लिंक को मैं आपको चैट पे दिरेता हूँ आपको इस लिंक को आपको स्टडी करके आना है कल तो कल की जो क्लास है वो एडवांस कस्टम फार्मेटिंग होगा इसी फीकर का एडवांस हम बताएंगे आपको कल की क्लास में प्रिके अप्लोड करें के आपको बेज जयता हूं तक प्लाथ अपलेट करजा भाद में आपको ड्राइव एसमित कर दूंगा थेंक यू थेंक यू थेंक यू थेंक इसर्व ओके बाइव धाय के शेए